नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, हाउस कंस्ट्रक्शन में सिर्फ पैसे खर्च करना काफ़ी नहीं होता है दोस्तों, बल्कि आपको घर बनाने से संबंधित जो जानकारी होती है, जो बेसिक्स होते हैं, वो आपको कम से कम पता होना चाहिए। आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, एक अच्छे खासे यानी कि नौ बाई चौदह का यहाँ पे कॉलम का ढलाई किया जा रहा है। ये घर फ्रेम्ड स्ट्रक्चर है। फ्रेम्ड स्ट्रक्चर कहने से आपको समझ लेना चाहिए कि इस घर में बीम और कॉलम का प्रयोग हुआ है और साथ ही साथ घर का जितना भी लोड है दोस्तों वो बीम और कॉलम से होते हुए ही ग्राउंड में ट्रांसफ़र होगा और हमारा घर सुरक्षित रहेगा। तो इस केस में दोस्तों कॉलम का मजबूत होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप ईंट कोई सा भी इस्तेमाल करें, कोई मतलब ज़्यादा नहीं होता है। ईंट सिर्फ और सिर्फ फ्रेम्ड स्ट्रक्चर जो घर होते हैं उनमें पर्दा के अलावा ईंट का और कोई काम नहीं होता है दोस्तों। बशर्ते आपको ध्यान देना होगा कि आपको बीम और कॉलम बनाने में किसी तरीके की कोई भी कोताही, गलती या फिर नज़रअंदाजी नहीं करनी है। लेकिन दोस्तों जानकारी के अभाव में आप यहाँ देख सकते हैं कि किस तरह से मिस्त्री से एक चूक हो रहा है और एक कॉलम में नहीं, हर एक कॉलम में दोस्तों इसी चूक को दोहराया जा रहा है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो कॉलम का साइज है वो नौ बाई चौदह का रखा गया और इतने बड़े साइज में दोस्तों आप चाहें तो जी प्लस टू मतलब तीन मंजिला घर आसानी से दोस्तों आप बना सकते हैं। लंबे समय तक टिकाऊ ये घर जो है दोस्तों रह सकता है और आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी, बशर्ते आपको सही तरीका पता होना चाहिए। आप देख सकते हैं इसमें छः सरिया का इस्तेमाल हुआ है। एक गलती भी किया गया है, उसको भी मैं बताऊंगा दोस्तों। छः सरिया का इस्तेमाल किया गया है, जो चारों कॉर्नर पे है दोस्तों वो सोलह सोलह एम एम का सरिया दिया गया है और जो बीच में दो सरिया आप देख रहे हैं दोस्तों वहां पे आपको बारह एम एम का सरिया दिखाई दे रहा होगा। लेकिन दोस्तों रिंग बांधने में जो गलती हुआ है वो बहुत बड़ी एक मिस्टेक दोस्तों मैं कह सकता हूं इस साइट के लिए। चूँकि आपको बता दूं मैं कि आपके कॉलम के मजबूती के लिए दो ही चीज़ तो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। पहला, दो चीज़ आपको ध्यान देना चाहिए, एक कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ और दूसरा टेंजाइल स्ट्रेंथ। कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ आता है हमारे कंक्रीट से, तो कंक्रीट में एम ट्वेंटी ग्रेड का आप कंक्रीट इस्तेमाल कीजिए, कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ आपका सही हो गया। अब दोस्तों स्टील की बात कर लेते हैं, तो स्टील हमारा प्रयोग होता है टेंजाइल स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो टेंजाइल स्ट्रेंथ दोस्तों ठीक है, कॉलम के चारों साइड में दोस्तों कवर रहेगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है रिंग का, वो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन दोस्तों आप कॉलम के बीचों बीच देखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों ये वाला जो आप रिंग देख रहे हैं ना, ये रिंग दोस्तों बांधने का तरीका से आप देख रहे हैं कि बीच में भी दोस्तों आपको रेनफोर्समेंट देना पड़ रहा है, सरिया देना पड़ रहा है, मतलब कि टेंजाइल स्ट्रेंथ जो है वो कॉलम के बीच में भी आपका मजबूती को बढ़ा रहा है।
लेकिन
दोस्तों आप मिस्त्री या फिर ठेकेदार की चलाकी देखिए दोस्तों, एक जगह देने के बाद में बीच में बिल्कुल ही दोस्तों उस तरीके का जो रिंग है उसको गायब कर दिया गया है। मतलब बीच में आपका जो कॉलम रहेगा उसको सिर्फ और सिर्फ कंक्रीट रहेगा दोस्तों, उसको मजबूती देने के लिए, उसका टेंजाइल स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए जो रेनफोर्समेंट होना चाहिए वो बिल्कुल नहीं दिया गया है। तो ये काफ़ी गलत चीज़ है। आप हर एक रिंग में उस तरीके से नहीं बांध सकते हैं दोस्तों, आपको बचत करनी है। आप कम से कम अल्टरनेट वे में, मतलब एक रिंग को छोड़ करके दूसरे रिंग में दोस्तों उस तरीके से दोस्तों डबल रिंग आपको लगाना ही लगाना है, ये सही तरीका होना चाहिए। तो आप, अगर आपका घर बन रहा है इस चीज़ का आप ध्यान देंगे, वरना दोस्तों दिक्कत आ सकती है।